आज की वीडियो रिलेटेड है Niche research से और keyword research से। इससे आप नीश फाइनलाइज तो कर ही सकते हैं, पर उसके अलावा आप करंट कीवर्ड की फर्दर रिसर्च भी कर सकेंगे। तो आज की टेक्निक थोड़ी सी एडवांस है, तो बिगिनर्स को अपना माइंड प्रिपेयर करना है, क्योंकि फोर Steps में आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप नीश और keyword research कर सकते हैं reverse engineering करते हुए Affiliate Networks की। इस वीडियो को आपने एंड तक देखना है, क्योंकि मैं आपको बताने वाला हूं कि इसमें कौन से Tools यूज होते हैं इस रिसर्च के लिए। तो ये उन बिगिनर्स के लिए टेस्ट होगा कि अगर आपको ये तमाम बातें समझ आ जाती हैं, ये keyword research की टेक्निक समझ आ जाती है, तो इसका मतलब है कि आप मेरी वीडियो से लर्न कर रहे हैं और अपना लेवल इंप्रूव करते जा रहे हैं। Welcome back to my channel. और अगर आप मुझे पहली बार देख रहे हैं और एक्साइटेड हैं इसी वीडियो के लिए, तो चेक कर लें कि आपने यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर रखा है, फेसबुक पे पेज फॉलो किया हुआ है और उसके अलावा इंस्टाग्राम पे ही फॉलो कर सकते हैं। जी हाँ, मैं हूं Asbar, digital marketer, project consultant and commercial blogger. आज की वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप चेक कर लें कि आपने इस वीडियो को लाइक किया हुआ है, क्योंकि सिर्फ आपका एक क्लिक मेरी मोटिवेशन मेरी अपकमिंग वीडियोस के लिए बूस्ट कर देता है। जैसे कि ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं कि नीश और keyword research से रिलेटेड होने वाली है हमारी आज की वीडियो। तो अगर आपको ये तमाम बातें समझ आ जाएंगी तो इसका मतलब है आपका लेवल इंप्रूव होता जा रहा है, बिगिनर से अपग्रेड होते चले जा रहे हैं। और अगर आपको कहीं भी कॉम्प्लिकेशन नजर आएगी इस मेथड में, तो मैंने ऑलरेडी ये keyword research से रिलेटेड प्लेलिस्ट क्रिएट कर रखी है, तो आपको उसको वॉच करना जरूरी है। अगर आपने वो वीडियोस देखी होंगी तो ये बातें आपको फिर अच्छी तरीके से समझ आ सकेंगी, क्योंकि उसमें फ्री मेथड भी एक्सप्लेन हुए हुए हैं और पेड मेथड भी एक्सप्लेन हुए हुए हैं। तो आज की वीडियो में हम Affiliate Networks की ही ट्रैकिंग करते हुए ये फाइंड करेंगे कि कौन से Keywords जो कि किसी भी नई वेबसाइट को जरूरत होती है, लो कंपटीशन कीवर्ड जो कि जल्दी से जल्दी रैंक हो सकते हैं, वो कैसे आप फाइंड कर सकते हैं। तो इन शॉर्ट फार्मूला तो ये है कि जो वेबसाइट्स किसी भी एफिलिएट नेटवर्क को यूज कर रही होंगी, चाहे वो अमेजॉन एफिलिएट होगा, क्लिक बैंक होगा, शेयर अ सेल, कमीशन जंक्शन या इस तरह से रिलेटेड जितनी भी वेबसाइट्स होती हैं, वो जो भी नेटवर्क यूज कर रही होंगी, आपने उसी के अकॉर्डिंगली Steps को फॉलो करते हुए ये पता लगा सकते हैं कि कौन से कीवर्ड हैं जो कि जल्दी रैंक हो सकते हैं, और आप भी सेम बिजनेस मॉडल को फॉलो करते हुए अपना ब्लॉग जल्दी से जल्दी रैंक कर सकते हैं और रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं। वैसे तो आज का जो मेथड है, अगर आप एडवांस यूजर होंगे तो इसको क्रैक करके हंड्रेड ऑफ वेज से आप इसको यूज कर सकते हैं, पर आज की वीडियो को शॉर्ट रखने के लिए मैं आपको सिर्फ एक ही मेथड बताऊंगा और बेसिक मेथड बताऊंगा, जिससे आप क्विकली कीवर्ड और नीशेस फाइनलाइज कर सकते हैं, लो कंपटीशन Keywords को जल्दी ट्रैक कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में जो टूल हम यूज करने वाले हैं, नंबर वन है Ahrefs।
Ahrefs के साथ आपको जरूरत पड़ेगी एक्सेल को यूज कर सकते हैं, उसके अलावा आप डाटा मेंटेन कर सकते हैं गूगल शीट्स पर भी। तो नीशेज और कीवर्ड फाइनलाइज करने के लिए तो आज के मेथड को हम डिवाइड कर रहे हैं फोर Steps में, जिसमें आप अपने कीवर्ड तक पहुंचकर उसको फाइनलाइज कर सकेंगे अगर आप इन Steps को फॉलो करते हैं। तो Step वन पे आता है कि आपने या तो एक्सेल की फाइल बनानी है या फिर गूगल शीट की फाइल बनानी है और उसके अंदर आपने ये थ्री कॉलम्स बनाने हैं। नंबर वन होगी आपकी कैटेगरीज और उसके अंदर आ रही होंगी आपकी सब कैटेगरीज। जिस तरह यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स की कैटेगरी है, मेन की कैटेगरी है और होम की कैटेगरी है और होम के अंदर उसकी सब कैटेगरी है किचन। नेक्स्ट कॉलम में के वो कौन सी टाइप ऑफ वेबसाइट है वो इस कॉलम में मेंशन कर सकते हैं और उसके अलावा यूआरएल आप इस कॉलम में मेंशन कर सकते हैं और इसको आप मॉडिफाई कर सकते हैं मेरे तमाम Steps के बाद अगर आप इसको किसी और तरीके से मैनेज करना चाहते हैं। जिस तरह आप अमेज़न एफिलिएट को नेटवर्क को यूज कर रहे होते हैं और जब आप शॉर्ट लिंक के सेक्शन में जाते हैं या आप अपना एफिलिएट लिंक जनरेट करते हैं तो फिर आपको इस यूआरएल में एक डोमेन नेम नजर आ रही होती है जो कि कॉमन होती है तमाम के तमाम एफिलिएट लिंक्स में, जो कि है A M Z N dot T O. ये अमेज़न की एफिलिएट लिंक है और यही शॉर्ट लिंक डोमेन यूज होती है तमाम एफिलिएट लिंक्स में। इसी तरह क्लिक बैंक पे जब आप किसी भी प्रोडक्ट को फाइनलाइज करते हैं और जब आप प्रमोट का बटन दबाते हैं तो आपको होप लिंक क्रिएट करके देता है जो कि आपका एफिलिएट लिंक होता है, जो कि आपको इस शक्ल में नजर आ रहा होता है, जिसका specific section H O P dot click bank dot net common होता है तमाम के तमाम एफिलिएट लिंक्स में। सेम इसी तरह कमीशन जंक्शन यूज कर रहा होता है इस यूआरएल स्ट्रक्चर को, शेयर एज सेल यूज कर रही होती है इस यूआरएल स्ट्रक्चर को। अब ये तमाम Affiliate Networks की आपको प्राइमरी डोमेन समझ आ गई कि जो कि Affiliate Networks में यूज होते हैं। तो इसके बाद हम चलते हैं Step टू में, हम एफिलिएट के यूआरएल स्ट्रक्चर को यूज करते हुए फर्दर रिसर्च को आगे कंटिन्यू करेंगे। जिस तरह अमेज़न एफिलिएट की डोमेन नेम A M Z dot T O है, सबसे पहले आप Ahrefs open करेंगे और उसके अंदर ये शॉर्ट लिंक जो अमेज़न का है ये आप साइट एक्सप्लोरर में एंटर करेंगे। उसके बाद आपको नजर आ रहा है कि रेफरिंग डोमेन्स इसकी अप्रॉक्सीमेटली 800,000 इसकी रेफरिंग डोमेन्स है और बैकलिंक्स 516 मिलियन है। अब नंबर वन मेथड तो ये है अगर आप बहुत ज्यादा एडवांस यूजर हैं और आपको एक्सेल पे ग्रिप है, गूगल शीट्स पे ग्रिप है जिसमें आप फार्मूलाज अप्लाई कर सकते हैं, तो फिर सिंपल फार्मूला तो ये है कि आप इस रेफरिंग डोमेन के सेक्शन में जाएं और तमाम लिस्ट आप एक्सपोर्ट कर लें, डाउनलोड कर लें और उसके बाद फर्दर फिल्टर्स लगाकर जो कि मैं आगे आपको हिंट्स भी दूंगा वो शीट में कंटिन्यू कर सकते हैं। दूसरा मेथड ये है कि आप बैकलिंक्स पर क्लिक करेंगे। जैसे कि आपको पता है ये लाखों में डोमेन्स थी और यहाँ पर आपने इसका फिल्टर वन लिंक पर डोमेन पर सेट करना है और उसके बाद अब ये हंड्रेड ऑफ थाउजेंड्स डोमेन्स हैं, अब इसको फिल्टर से आपने कम करना है क्योंकि ये रियलिस्टिक फिगर नहीं है किसी भी लिस्ट को एनालाइज करने के लिए। अब आप इसमें फिल्टर बारी बारी अप्लाई करते चले जाएंगे, जिसमें आप बैकलिंक टाइप को सबसे पहले इन कंटेंट सेलेक्ट करेंगे। जिस तरह आपको पता है कि हमें वही वेबसाइट चाहिए जो ब्लॉग्स अपने आर्टिकल के अंदर अमेज़न एफिलिएट का लिंक यूज कर रहे हैं, वो इस फिल्टर से सेलेक्ट हो जाएंगे। उसके अलावा आप डी का फिल्टर लगाएंगे जिसको आप रेंज देंगे 10 टू 30 की, क्योंकि चूंकि ज्यादा चांसेस यही होते हैं जिनकी अथॉरिटी कम होती है, या तो वो न्यू होती है या फिर उनके ऊपर बैकलिंक्स बहुत कम होते हैं। इसको आप अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंगली चेंज भी कर सकते हैं। उसके बाद डोमेन ट्रैफिक, यानी कि वो स्पेसिफिक पेज उसके ऊपर कितनी ट्रैफिक है, यानी कि जो पेजेस आपको इस लिस्ट में नजर आ रहे हैं उसके ऊपर मिनिमम 500 विजिटर और 30,000 विजिटर मंथली होना चाहिए, और तमाम फिगर्स मंथली ही हैं। तो इसको भी आपने अपने अकॉर्डिंग फिल्टर अप्लाई करना है, अपने एक्सपीरियंस और अपने नॉलेज के अकॉर्डिंग। उसके अलावा एक्सक्लूड कराएंगे आप सब डोमेन, जिस तरह ब्लॉग स्पॉट हो सकते हैं, मीडियम या वेब 2.0 रिलेटेड ब्लॉग हो सकते हैं, उसको फिल्टर कराएंगे क्योंकि वो किसी सब डोमेन का पार्ट होते हैं। और अब हम प्राइमरी डोमेन की एसईओ की तरफ जा रहे हैं। उसके बाद हम यहाँ पर फिल्टर अप्लाई करेंगे आपकी नीश से रिलेटेड। आपके माइंड में कोई भी नीश होगी वो आप यहाँ एंटर करेंगे, या आप किसी कीवर्ड को एक्सप्लोर कर रहे हैं वो आप यहाँ एंटर करेंगे इस फिल्टर में। यहाँ मैं रेफरिंग पेज टाइटल में शूज एंटर कर देता हूं, तो इसका मतलब ये होगा कि जितने भी यूआरएल्स हैं उनके टाइटल में शूज यूज हो रहा होगा तो सिर्फ उन्हीं को दिखाएगा। अब अगर आप एफिलिएट ब्लॉग बना रहे होंगे तो जिस तरह आपको पता है कि best top comparison related keywords होते हैं एफिलिएट ब्लॉग्स में, तो मैं यहाँ पर शूज के बजाय बेस्ट शूज लिख देता हूँ अगर मैं कमर्शियल आर्टिकल फाइंड करना चाहता हूँ बेस्ट शूज से रिलेटेड। इसी तरह पेज लैंग्वेज को आप चेंज करेंगे इंग्लिश में, क्योंकि अगर आप किसी और लैंग्वेज पे काम कर रहे होंगे तो उसके अकॉर्डिंग चेंज करेंगे, पर हम अभी अपनी रिसर्च इंग्लिश कंटेंट से रिलेटेड ही कर रहे हैं। यहाँ पर आपने रेफरिंग पेज कीवर्ड, ये फिल्टर ये काम करता है कि जो भी कीवर्ड टॉप 10, 20, 50 पोजीशंस में आ रहे होते हैं उसको आप फिल्टर कर सकते हैं। मैं यहाँ पर एंटर कर देता हूँ 1 टू 20। जो जो आर्टिकल्स जिनके Keywords बेस्ट शूज हो सकते हैं वो 1 टू 20 पोजीशन के अंदर आ रहे होंगे, सिर्फ वही इस लिस्ट में शो होंगे। अब जब यह हमने तमाम के तमाम फिल्टर्स अप्लाई कर दिए तो हमारी 8 लाख से लिस्ट कम होके 123 डोमेन्स पे आ गई है, यानी कि अब हमें 123 वेबसाइट्स ही शो हो रही हैं, जो कि एक रियलिस्टिक फिगर है जिसको आप एनालाइज भी कर सकते हैं इजीली और अच्छे आइडियाज निकाल सकते हैं बेस्ट शूज से रिलेटेड। यहाँ पे मुझे एक लिस्ट में जो नंबर 1 पे वेबसाइट नजर आ रही है और इसके ऊपर आपको ऑर्गेनिक ट्रैफिक भी नजर आ रही है और डीआर भी इसका 0.7 है, यानी कि ना होने के बराबर है। अगर आप डीआर के बारे में और डिटेल जानना चाहते हैं तो मैंने डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है इस डीआर की टर्म को एक्सप्लेन करने के लिए और आपने इसको कैसे यूज करना होता है। अभी इन शॉर्ट कि डीआर कम है तो हमारे लिए कुछ ना कुछ काम का निकलने वाला है इसके अंदर से। अब यहाँ पर हमें बेस्ट शूज नजर आ रहा है कि इसने अपने टाइटल में यूज कर रखा है, तो हम इसके यहाँ किसी भी लिंक के ऊपर क्लिक कर लेंगे जिससे वेबसाइट ओपन हो जाएगी साइट एक्सप्लोरर में Ahrefs की। और ये जो बेस्ट शूज वाला कीवर्ड है इसके ऊपर आपको वॉल्यूम नजर आ रहा है 800 मंथली वॉल्यूम, जो, जो कि एक अच्छे कीवर्ड में कंसीडर होता है। उसके अलावा 57 मंथली ट्रैफिक आ रही है इसी कीवर्ड से इसी वेबसाइट पर, और फिफ्थ पोजीशन पे ये इसी कीवर्ड के साथ रैंक हुआ हुआ है। और जब हम इस वेबसाइट को ओपन करते हैं, इस लिंक को ओपन करते हैं, तो यहाँ आपको वही स्ट्रक्चर नजर आ रहा है जो कि अमेजॉन एफिलिएट वेबसाइट का स्ट्रक्चर होता है। तो इसका मतलब यही हुआ कि ये चीज कंक्लूड हो गई कि अमेजॉन एफिलिएट की वेबसाइट में ये कीवर्ड आपको फाइनलाइज हुआ जिसकी डिफिकल्टी ना होने के बराबर है। और इस तरह आपको एक कीवर्ड मिल गया जो कि लो कंपटीशन कीवर्ड है, जिसके ऊपर अगर आप आर्टिकल लिखते हैं, अगर।
अगर आपकी पुरानी वेबसाइट होगी तो इमीडिएटली रैंक कर लेंगे अगर आप सेम नीच से रिलेटेड है। अगर आप नई वेबसाइट प्लान कर रहे हैं तो आप भी जल्दी आप इस कीवर्ड को रैंक कर सकते हैं। अब जब आपका ये लिंक फाइनलाइज हो गया है तो इसको आप पेस्ट कर देंगे उसी एक्सेल की शीट में, जहां पे आप उसकी टाइप लिखेंगे कि एफिलिएट वेबसाइट है, नेटवर्क जो यूज कर रहा था वो अमेजॉन एफिलिएट का नेटवर्क यूज कर रहा है, और उसके आगे आप अपना ये लिंक प्लेस कर देंगे जो कि शूज से रिलेटेड है, तो आप शूज की कैटेगरी के सामने ये लिंक प्लेस करेंगे। अब ये शीट आपके कैसे काम आ सकती है? शीट आपके ऐसे काम आएगी अगर आप niche research कर रहे होंगे तो आप इसी तमाम कैटेगरी से रिलेटेड फिल्टर्स में यूज करेंगे यही तमाम कैटेगरीज, और उससे आपको आइडियाज मिलते चले जाएंगे फर्दर रिलेटेड Keywords के। और अगर आपको नया ब्लॉग बना रहे होंगे तो फिर आप एक नीच में रहते हुए ही फर्दर एक ब्लॉग की लिस्ट बना रहे होंगे। जिस तरह मैंने आपको दिखाया था कि 123 वेबसाइट्स फाइंड कर ली हमने जो कि बेस्ट शूज से रिलेटेड हैं। तो फिर अगर आप अपने शूज से रिलेटेड ब्लॉग बना रहे होंगे तो फिर यहाँ से आपको और शूज से रिलेटेड Keywords मिलेंगे, जिसके ऊपर अगर आप डेडिकेटेड वेबसाइट बनाना चाहते हैं तो वो बना सकते हैं। अगर आपकी पार्शियल मैच डोमेन है जिसमें आप मल्टीपल कैटेगरीज कवर कर रहे हैं तो फिर इसी Keywords के रिलेटेड आप फर्दर रिसर्च को कंटिन्यू करते हुए उनसे रिलेटेड लो कंपटीशन इसी मेथड से फाइंड कर लेंगे। तो ये तो मेथड था अमेजॉन एफिलिएट से रिलेटेड। अब जिस तरह मैंने आपको क्लिक बैंक की एग्जांपल दी है, शेयर अ सेल का शॉर्ट लिंक बताया है, उसी मेथड को यूज करते हुए अगर आप क्लिक बैंक का सिस्टम समझते हैं, एफिलिएट नेटवर्क को समझते हैं और उससे रिलेटेड वेबसाइट्स को ट्रैक डाउन करना चाहते हैं, फाइंड आउट करना चाहते हैं, तो वो भी सेम इसी मेथड से होगा। इस तरह जितने भी एफिलिएट नेटवर्क, कोई और फेवरेट एफिलिएट नेटवर्क है आपका, उसके शॉर्ट लिंक को भी आप यहाँ एंटर करेंगे और इसी तरह reverse engineering करेंगे। इस reverse engineering में आपको ऐसे ऐसे आइडियाज मिल जाते हैं, लोकल लो कंपटीशन होते हैं और उससे आपका टाइम कम हो जाता है और विद इन अ मंथ आप रिजल्ट लेना शुरू कर देते हैं अपने ब्लॉग में। अगर वो लो कंपटीशन कीवर्ड होगा तो जल्दी रैंक होगा और जल्दी रिजल्ट्स मिलना शुरू होंगे। अगर आप इन तमाम keyword research से रिलेटेड कंफ्यूज हो गए हैं और आपको नहीं अंदाजा हुआ कि मेथड कैसे काम कर रहा है, इसका मतलब है आपकी keyword research वीक थी, तो फिर मैंने जो अपनी keyword research से रिलेटेड स्पेसिफिक प्लेलिस्ट बना रखी है आपको उसको देखना जरूरी है, जिसे पेड और फ्री प्लान एंड डिटेल में एक्सप्लेन किए हैं। बिगिनर्स को मेरा मशवरा यह है कि पहले उसको देखेंगे, फिर उसके बाद आपको ये वीडियो अच्छे तरीके से समझ आ सकेगी। तो अगर ये तमाम चीजें आपको अच्छी तरह समझ आ चुकी हैं तो फिर आप कमेंट में I will try it लिखना मत भूलिएगा। उसके अलावा इन तमाम वीडियो से रिलेटेड किसी भी किस्म का आपका कंफ्यूजन है या मैंने कोई चीज मिस कर दिया तो फिर कमेंट बॉक्स में अपना क्वेश्चन जरूर प्लेस करें, मैं डिटेल रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। अपने दोस्तों को टैग जरूर करें जो कि सेम फील्ड से रिलेटेड हैं। जाने से पहले ये जरूर चेक कर लें कि आपने यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर रखा है, फेसबुक पे पेज फॉलो किया हुआ है और उसके अलावा इंस्टाग्राम पे ही फॉलो कर सकते हैं। That's all for today. Thank you very much. Have a good and safe day.